दोस्तों, मैं नागेंद्र राजपूत आपका स्वागत करता हूँ वर्ल्ड कंप्यूटर क्लास में। दोस्तों, आज के इस वीडियो हम जानने वाले हैं एम एस एक्सेल के replace फॉर्मूले के बारे में का जो यूज जो हम करते हैं किसी भी टेबल पर, किसी भी कंटेंट पर, तो उसका यूज हम कैसे करेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे हमारी एक्सेल की सीट पर हमने एक छोटा सा एक टेबल बना के रखा हुआ है, इसमें नेम लिख रखे हैं, फुल नेम है, और मुझे इसमें क्या करना है, जैसे आकाश कुमार लिखा हुआ है, इसका मुझे नाम चेंज करना है। जैसे आकाश कुमार की जगह मुझे यहाँ पर आकाश सिंह या आकाश वर्मा या कुछ और लिखना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो हम, हमें क्या करना है, इस सेल पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर फॉर्मूला आपको टाइप करना होगा। मैंने फॉर्मूला स्टार्ट करने से पहले इक्वल लिखना होता है, तो मैंने यहाँ पर इक्वल लिखने के बाद मैंने replace लिखा, टैब की दबाया, फॉर्मूला प्लेस हो जाएगा। अब आप देखेंगे इसमें फॉर्मूले का सिंटैक्स है ये वाला, इसको समझने की कोशिश करेंगे पहले हम। जैसे यहाँ पे पूछ रहा है ओल्ड टेक्स्ट, ओल्ड टेक्स्ट क्या है, हमारा पुराना नाम क्या है, आकाश कुमार। तो ये कौन से सेल में लिखा हुआ है, डी कॉलम में लिखा हुआ है, रो नंबर क्या है, फाइव है। तो ये आपको यहाँ पर डी फाइव लिख देना होगा या फिर आप क्लिक कर देंगे, फिर आपका सेल का रेफरेंस यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद कॉमा लगाने के बाद आपका नेक्स्ट सिंटैक्स पूछ रहा है स्टार्ट नंबर, यानी आपको नाम जो चेंज करना है वो कहाँ से चेंज करना है। तो मुझे कुमार चेंज करना है, तो कुमार में जो के लेटर लिखा हुआ वो कौन से नंबर पर है, वो है आपका सेवन नंबर पर। तो हमने सेवन नंबर टाइप कर दिया, कॉमा लगा दिया। अब इस कुमार में कितने लेटर हैं, फाइव लेटर हैं, तो आपको फाइव टाइप कर देना है, फिर कॉमा लगा देना होगा। और नेक्स्ट आपका सिंटैक्स पूछा, लास्ट सिंटैक्स है आपका न्यू टेक्स्ट, अरे नया नाम क्या देना चाहते हो कुमार की जगह, क्या लिखना चाहते हो, तो वो आपको यहाँ पर डालना होगा। जैसे हमने यहाँ पर डबल कोड में वो नाम लिखना पड़ता है। अब जैसे मुझे कुमार आकाश सिंह लिखना है मुझे, तो मैंने आकाश सिंह लिखा और डबल कोड में जो नाम लिखा हुआ उसको डबल कोड को क्लोज कर देना होगा और ब्रैकेट मैंने क्लोज कर दिया। आपको इतना लिखने के बाद आप जैसे इंटर करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आकाश सिंह लिख के आ गया है। इसी तरीके से मनोज, मनोज सिंह लिख के आ गया, ठीक है। इसी तरीके से हम दीपक को चेंज करना, यहाँ पर दीपक पहले से लिखा हुआ है तो हमको यहाँ पर चेंज करना है दूसरा कोई नाम, तो आप इसी तरीके से replace कर सकते हैं। तो मुझे ओल्ड टेक्स्ट दे दिया मैंने, कॉमा स्टार्ट नंबर सिंह की जगह कुछ और लिखना चाहते हैं तो वो आप डाल देंगे। एस जो लिखा हुआ सेवन नंबर पर लिखा हुआ है और कॉमा और सिंह है वो फाइव लेटर का है, कॉमा। अब क्या डालना चाहते हो तो डबल कोड में लिख देना होगा आपको, और मैंने ये नाम डाल दिया, इंटर कर दिया। तो आप देखते हैं इस तरीके से किसी भी नेम को आप replace कर सकते हैं फॉर्मूले के। तो मेरे ख्याल से आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी वीडियो और देखने के लिए फॉर्मूले संबंधित तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।